Hello guys, once again welcome back to your own YouTube channel. तो आज हम कुछ इम्पोर्टेंट MCQ करने जा रहे हैं हिस्ट्री ऑफ j&K के ऊपर। तो हम 21 MCQ होगा इसमें इम्पोर्टेंट। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले आप क्वेश्चन को देखने के बाद कमेंट बॉक्स में आंसर कमेंट कर देना, इसके बाद जाके आप आंसर रीचेक कर देना, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, हमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट दिया गया है, what is the name of first mosque in Kashmir. तो पहला कौन सा मॉस्क था जिसको बनाया गया था कश्मीर में, तो उसका नाम क्या है ये पूछा गया है। तो सबसे पहला ऑप्शन है आपको दिया गया है बट मस्जिद, ऑप्शन नंबर सेकंड आपको दिया गया है जामा मस्जिद, ऑप्शन नंबर थर्ड आपको दिया गया हज़रत बल, ऑप्शन नंबर फोर्थ आपको दिया गया है चरार शरीफ। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सही आंसर क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा आपका, आपका बुट मस्जिद, ये आपका सबसे पहला मॉस्क था कश्मीर में, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number second, Rajatarangini was translated into English by Raj, जो राजतरंगिणी है कलहन का लिखा हुआ, तो इसको इंग्लिश में किसने ट्रांसलेट किया था ये पूछा गया है। तो इसका ऑप्शन दिया गया ऑप्शन नंबर ए आपको A Stein, option number B M L Kapoor, option number C Alexander Cunningham and option number D आपको दिया गया है none of the above. So इसका सही आंसर कौन सा होगा, क्वेश्चन नंबर सेकंड का आपका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए यानी ए स्टेन, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number third, question number third आपको दिया गया है तारीख़ कश्मीर वाज रिटन बाय, किसने लिखा था ये तारीख़ कश्मीर, तो ऑप्शन आपको दिया गया है Pir Hasan Shah option number A, option number B आपको दिया गया है शरीफुद्दीन, ऑप्शन नंबर सी आपको दिया गया Malik Haider and option number D आपको दिया गया है तिमोस। तो इसका सही आंसर कौन सा होगा क्वेश्चन नंबर थ्री का, तो इसका सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका सी, मलिक हैदर के द्वारा लिखा गया था ये तारीख़ कश्मीर। चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number four, who was the first Sikh governor of Kashmir, कौन था इसमें से, तो ऑप्शन आपको दिए गए हैं Man Singh option number A, option number B आपको दिया गया है Diwan Motiram and option number C आपको दिया गया Ghulam Mohiuddin and option number D आपको दिया गया है गुलाब सिंह डोगरा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आपका सही आंसर कौन सा रहेगा, ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर्थ का दीवान मोतीराम। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये तो था क्वेश्चन नंबर फोर्थ। आगे बढ़ते हैं question number fifth, the Mughal emperor Akbar visit Kashmir in, तो मुग़ल एम्पायर जो अकबर था, अकबर बादशाह, तो वो कश्मीर में पहली दफ़ा कब आया था, ठीक है। तो वो आया था, आपका ऑप्शन दिया गया ऑप्शन नंबर ए आपको fifteen sixty nine, option number B आपको दिया गया है fifteen seventy nine and option number D आपको सी आपको दिया गया fifteen eighty nine and option number D आपको दिया गया है फिफ्टीन नाइन्टी फाइव। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का सही आंसर कौन सा रहेगा? ऑप्शन नंबर आपका सी 1589 में आया था, ठीक है। तो विजिट किया था उन्होंने यहाँ पे कश्मीर में अकबर ने। तो आगे बढ़ते हैं question number six, the foundation of Raghunath temple was laid in, जो रघुनाथ टेंपल हमारे जम्मू में है तो उसका फाउंडेशन कब आ, लगाया गया था, ठीक है, तो ये पूछा गया। तो ऑप्शन नंबर ए आपको दिया गया है 1840, ऑप्शन नंबर बी आपको दिया गया है 1851, option number C 1860 and option number D 1871। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का आपका सही आंसर कौन सा रहेगा? ऑप्शन नंबर बी 1851 में इनका जो रघुनाथ टेंपल है उसका फाउंडेशन लगाया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं question number seven, the treaty of Amritsar signed between the British government and the Maharaja Gulab Singh consist of, उस जो ट्रीटी में कितने आर्टिकल थे ये पूछा गया है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का आपका ऑप्शन नंबर ए आपको दिया गया five article, option number B आपको दिया गया seven article, option number C आपको दिया गया eight article and option number D आपको दिया गया टेन आर्टिकल। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का आपका सही आंसर कौन सा रहेगा फिर? इसमें कितने आर्टिकल्स थे? इसमें थे आपके टेन आर्टिकल। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर सेवन का। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, ये तो था क्वेश्चन नंबर सेवन। आगे बढ़ते हैं question number eight. Question number eight आपको दिया गया है Hiuen Tsang comes to Kashmir during the reign of, किसके दौर हुकूमत में ह्यूनसंग जो एक चाइनीज़ ट्रेवलर था तो वो कश्मीर में आया था, तो ये पूछा गया है। तो किसके दौर हुकूमत में आया था? तो ऑप्शन नंबर ए आपको दिया गया है रानादित्य, ऑप्शन नंबर बी आपको दिया गया है मगावाहुन एंड ऑप्शन नंबर सी आपको दिया गया राजा दुर्तप देवा एंड ऑप्शन नंबर डी आपको दिया गया है ललितादित्य। तो क्वेश्चन नंबर एट का आपका सही आंसर कौन सा रहेगा फिर? ये ऑप्शन नंबर आपका सी सही आंसर रहेगा, राजा दुर्तप देवा के टाइम पे ये ह्यूनसन जो चाइनीज़ ट्रैवलर था वो आया था आपके कश्मीर में। तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, ये तो था एट। आप नाइन के नाइन की बात करें तो नाइन आपको दिया गया है who build the first royal palace at Leh. Leh में जो रॉयल प्लेस पहला रॉयल प्लेस किसने बनाया था ये पूछा गया। तो ऑप्शन नंबर ए आपको दिया गया है लाचन द्रस्पा, ऑप्शन नंबर बी आपको दिया गया है बहागुन, ऑप्शन नंबर सी आपको दिया गया है Lawang and option number D आपको दिया गया है टशी वंग नमग्याल। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का आपका सही आंसर कौन सा रहेगा? तो इसका सही आंसर है आपका क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी टशी वंग नमग्याल, ठीक है। तो ये तो था क्वेश्चन नंबर नाइन। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। टेन हमें दिया गया है Mahmud of Ghazni invaded Jammu during the reign of, किसके दौर हुकूमत में जो महमूद महमूद ऑफ गजनी था उन्होंने जम्मू में हमला किया था, मतलब इन्वेट इन्वेंट किया था, ठीक है। Invaded Jammu during the reign of किसकी टाइम पे? तो ऑप्शन दिया गया, ऑप्शन नंबर ए आपको दिया गया Maldev, option number B Avtar Dev, option number C आपको दिया गया Yash Dev and option number D आपको दिया गया संग्राम देव। तो क्वेश्चन नंबर टेन का आपका सही आंसर कौन सा रहेगा? अवतार देव। तो क्वेश्चन नंबर टेन का आपका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अवतार देव के टाइम पे आपका जो मोहम्मद ऑफ गजनी ने जम्मू में आ, ये हमला किया था, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ये तो था टेन, आगे बढ़ते हैं question number eleven. Question number eleven की अगर बात करें तो एलेवन क्या दिया गया है? Bahulochan was said to have been killed in a battle with, किस के साथ बैटल में बहुलोचन को आ, मारा था ये पूछा गया है। तो ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए आपको Jambulochan, option number B Chandrahas, option number C Manendras and option number D आपको दिए गए सरज देव। तो बहुलोचन को आ, किसके साथ बैटल में मारा गया था? तो ये था आपका ऑप्शन नंबर बी आपका चंद्रहास के साथ बैटल के वक्त जो बहुलोचन है उसको उनको किल किया था, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ये तो था इलेवन, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। ट्वेल्व क्या दिया गया है? Who was the founder of Utpala dynasty. Utpala dynasty का फाउंडर कौन है ये पूछा गया है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए आपको दिया गया Avanti Varman, option number B Lalitaditya, option number B C आपको दिया गया है Bhupinder, option number D Raj Suraj Dev. तो इसमें आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सही आंसर कौन सा रहेगा? तो ये आंसर है आपका ऑप्शन नंबर ए अवन अवंती वर्मन के द्वारा आपका उत्पाला डायनेस्टी का फाउंडेशन किया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं question number thirteen, Taimur invaded Jammu in, Taimur ने कब इन्वेजन किया था जम्मू में, ठीक है, ये पूछा गया। तो ऑप्शन नंबर ए आपको दिया गया thirteen ninety seven, option number B आपको दिया गया thirteen ninety eight, option number C आपको दिया गया thirteen ninety nine and option number D आपको दिया गया फोर फोर्टीन हंड्रेड। तो इसका सही आंसर कौन सा रहेगा? तैमूर ने कब इन्वेंट किया था? तो ये पे ऑप्शन नंबर आपका बी सही आंसर रहेगा थर्टीन नाइन्टी एट में, ठीक है, एडी में तैमूर ने जम्मू में इन्वेंट किया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं question number fourteen, which treaty is also known as sale deed of Kashmir. Question number fourteen, sale deed of Kashmir किस ट्रीटी को कहा जाता है? तो ये है आपका ऑप्शन नंबर ए आपको दिया गया treaty of Lahore, option number B आपको दिया गया treaty of Punjab, option number C आपको दिया गया treaty of Amritsar and option number D आपको दिया गया ट्रीटी ऑफ जम्मू। तो इसका सही आंसर कौन सा रहेगा? ऑप्शन नंबर आपका सी सही आंसर रहेगा, treaty of Amritsar is also known as sale deed of Kashmir. तो चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन था ये, आगे बढ़ते हैं fifteen. Fifteen, the last Afghan governor in Kashmir was, Afghan जो लास्ट अफगान गवर्नर कौन था कश्मीर में ये पूछा गया है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में। तो इसका आपका ऑप्शन दिया गया option number A Azad Khan, option number B आपको दिया गया आटा खान, ऑप्शन नंबर सी आपको दिया गया Mukan Chand and option number D आपको दिया गया जबा खान, ठीक है। तो लास्ट रूलर कौन था? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का आपका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी यानी जबा खान, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, ये तो था फिफ्टीन।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की बात करें तो who establish Afghan rule in Kashmir, Kashmir में अफ़गान रूल किसने इस्टेब्लिश किया था ये पूछा गया। तो ऑप्शन नंबर ए आपको दिया गया Abdul Hasan, option number B आपको दिया गया है Ahmad Shah Abdali, and option number C आपको दिया गया है Nooruddin, Nooruddin, and option number D आपको दिया गया है आज़म खान। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का आपका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आपका बी, अहमद शाह अब्दाली के द्वारा आप कश्मीर में जो अफ़गान रूल है उसका इस्टेब्लिश, उसको इस्टेब्लिश किया था, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर, ये तो सिक्सटीन था, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। सेवनटीन की बात करें तो who was the last ruler of Chak dynasty in Kashmir, ये पूछा गया है कि कौन था जो लास्ट, जो चाक डायनेस्टी था उसके लास्ट रूलर कौन था ये पूछा गया। तो इसमें ऑप्शन आपको दिया गया लाहौर, Lahore Chak, option number A, option number B आपको दिया गया Ali Shah, option number C आपको दिया गया Yusuf Shah, and option number D आपको दिया गया याकूब चैक, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आपका सही आंसर कौन सा रहेगा फिर इसमें से, ये इसमें से आपका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आपका डी, याकूब चाक था लास्ट रूलर जो चाक डायनेस्टी था कश्मीर में, उसका लास्ट रूलर था याकूब चाक, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर, ये तो था सेवनटीन, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन। एटीन क्या दिया गया, चार चिनार वाज बिल्ड बाय, जो चार चिनार है डल, डल गेट में, ठीक है, डल लेक में, तो इस चार चिनार को किसने बनाया था ये पूछा गया था, गया है, ठीक है। तो Char Chinar was build by, option दिया गया, ऑप्शन नंबर ए आपको दिया गया Zainul Abidin, option number B आपको दिया गया Haider Shah, option number C आपको दिया गया Hasan Shah, and option number D आपको दिया गया मोहम्मद शाह, ठीक है। तो इसका क्वेश्चन नंबर एटीन का आपका सही आंसर कौन सा रहेगा फिर, इसको आपका किसने बनाया था, हसन शाह के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी, चल ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर रहेगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ये तो एटीन, आगे बढ़ते हैं question number nineteen, who was the last ruler of Shah Mir dynasty, जो शाह मीर डायनेस्टी था कश्मीर में उसका लास्ट रूलर कौन था ये पूछा गया है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का ऑप्शन नंबर ए आपको दिया गया Haider Shah, option number B आपको दिया गया Nazuk Shah, option number C आपको दिया गया Ghazi Shah, and option number D आपको दिया गया हबीब शाह। तो इसमें से सही आंसर कौन सा रहेगा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का, आपका हबीब शाह, ये लास्ट रूलर है इसका शाहमीर डायनेस्टी का। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का आपका ऑप्शन नंबर डी सही रहेगा, ठीक है, question number D, option number D सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं, ये क्वेश्चन नंबर नाइनटीन था। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। ट्वेंटी की बात करें तो the first wooden bridge at Srinagar was build by, अब जो पहला वुडन ब्रिज था श्रीनगर में उसको किसने बनाया था ये पूछा गया। तो ऑप्शन नंबर ए आपको दिया गया Shah Khan, option number B आपको दिया गया रिंचन, ऑप्शन नंबर सी आपको दिया गया औरंगज़ेब एंड ऑप्शन नंबर आपको डी दिया गया है नाजुक शाह। तो इसमें से सही आंसर कौन सा रहेगा आपका? तो सही आंसर रहेगा आपका इसमें ऑप्शन नंबर ए यानी शाह खान, तो उन्होंने बनाया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आपका ऑप्शन नंबर ए सही आंसर रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ये ट्वेंटी था, अब ट्वेंटी था ये, अब twenty one, question number twenty one की अगर बात करें तो Shah Khan was also no also named as, उसको और किस नाम से जाना जाता था ये पूछा गया है। तो ऑप्शन नंबर ए आपको दिया गया Budshah, option number B Akbar of Kashmir, option number C Lalitaditya and option number D आपको दिया गया both A and B, A and B यानी बडशाह और अकबर ऑफ कश्मीर। तो इसका ट्वेंटी वन क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी वन है इसका आपका सही आंसर रहेगा इसमें से बोथ ए एंड बी यानी option number D, Shah Khan was also named as Budshah and Akbar of Kashmir, ठीक है। तो ये तो था हमारा आज का इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज़। तो ये शाह खान, इसको आ, आपका ज़ैनुल आबिदीन भी कहते हैं, ठीक है, शाह जो शाह खान है। तो ये तो था आज का हमारा एमसीक्यू। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। होप आप लोगों को आज का ये MCQ सेशन अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.